हालो अब्रीवान वल्कम और वल्कम बैक टो मैं ज्रिम प्रोजेक्ट आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ फ्लिपकट से मेरा पर्चिस किया हुआ कूर्टा एंड शरारा सेट का हॉल ये बहुत ही चोटा हॉल होने वाला है क्योंकि अभी मेरा जो चैनल है उच्छ मुकाम पे नहीं है कि मैं आप लोग के साथ बहुत जादा बड़ा बड़ा हॉल शेर कर पाऊं तो मेरे से जितना हो पाता है मैं उतना ही आप लोग के साथ शेर करने की कोशिश करती हूँ तो मैंने दो product purchase किया है और मंगवाया है तो मैं आपके साथ वही share करूँगी और बताऊँगी कि ये product मुझे कैसा receive हुआ है अगर आप लोगों को product अच्छा लगे तो आप लोग product को purchase कर सकते हो flip card से मैं इसका purchase link description box में share कर दूँगी आप लोगों को हाँ से चाहे तो purchase कर सकते हैं तो जी हाँ और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को like कीज़ेगा, share कीज़ेगा और चानल को जरूर subscribe कीज़ेगा और साथी साथ bell button को भी जरूर hit कर दीजेगा ताकि मैं जब भी कोई नए वीडियो अपलोड करूँ उसका notification आप तक पहुँचाए और आप मेरी एक भी वीडियो मिस ना करो तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों मैंने ये दो कूरता सेट मैंने मंगवाया है तो मैं एक एक करके आपके साथ शेर करूँगी और इसे मैंने अभी भी ओपन नहीं किया है तो मैं आपके सामने ही उसे ओपन करूँगी तो पहले हम ये वाला देख लेते हैं तो इसे हम ओपन करेंगे तो ये है हमारा कूरता और इसकी जो brand है वो है Naira brand और इसमें कोई brand वगरा tag कुछ दियावा नहीं है पर आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का कुड़ता है और इसमें mirror size है medium और इसकी जो material है वो है rayon और इसमें जो आप work देख रहे हैं ये embroidery QE है और इहाँ पर आपको जो plastic वाले mirrors होते हैं वो mirror का यहाँ पर आपको work मिल जाता है पूरे में आपको work यहाँ पर मिलता है और ये straight कुड़ता है और आप देख सकते हैं यहाँ पर गोता पत्ती लगी हुई है कुछ इस तरीके से और यहाँ पे sides में कुछ इस तरीके के लटकन दिये हुए हैं दोनों ही side में जहाँ पे slit है उसी तरफ कुछ इस तरीके के लटकन है कुर्ता बहुत ही प्यारा है और इसकी sleeve के बाद करें तो यह कुछ इस तरीके की sleeve हमें receive हुई है bell sleeve है ये 3 quarter है इसका length तो आप देख सकते हो bell sleeve से और पीछे और आप neck देख लो neck की design कुछ इस तरीके की है तो इस तरीके की design है यहाँ पे और अगर focus करके मैं आपको दिखा देती हूँ थो असा कि इसका जो work है ये कुछ इस तरीके का है आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा work ह कैमरा में आपको इसका color थोर से difference लग रहा होगा और पर original में इसका जो color है बहुत ही सुंदर pink, peachy color है बहुत ही प्यारा color है और अगर back की बात करें तो back आपका बिल्कुल plane आ जाएगा और यहाँ पे बस side में कुछ इस तरीके की आपको जो lace है वो मिल जाती है और यहाँ प पत्ती की जो lace है कुछ इस तरीके के आपको मिल जाती है साथ में अगर हम सरारा की बात करें तो हमें कुछ इस तरीके का शरारा हमें receive होता है जिसकी flare बहुत ही जादा प्यारी है आप देख सकते हो एक प्यार का कुछ इतना हमें जो घेर है कुछ इस तरीके का हमें flare मिल जा यहां पर हमें वेस्ट लाइन में कुछ इस तरीके का हमें इलास्टिक मिल जाता है, कलर इसका बहुत ही प्यारा है, इसकी जो प्राइज है वो है 7.95 रुपीस में मैंने इसे पर्चेस किया है, और प्राइज के अकॉर्डिंगली बहुत ही अच्छा है, पर आई होप आप लो प्राइज है, मुझे लग रहा है यह रेओन और थोड़ा सा कॉटन का मिक्स है, प्योर रेओन नहीं है, पर इसका मटेरियल बहुत ही जाधा अच्छा है, आप इस गर्मी में आराम से कैरी कर सकते हो, अगर छोटे मुड़े फंक्शन हो तो भी आप इसे कैरी करोगे तो अ आप देख सकते हैं, यह है कुटता, यह है इसका पैंड तो इसे हम साइट कर देते हैं, तो आप देख सकते हैं, इसमें मेरा साइज है मेडियम और इसकी भी जो ब्राइंड है वो है नाईरा, पर यहाँ पर कोई टैग वगरा नहीं है, और इसे भी मैंने 7.95 रुपीस में पर हम देख लेंगे कि यह वर्थ है कि नहीं क्यूंकि मैं इसे पहले बार आप लोगों के सामने ही देख रही हूँ तो चलिए हम इसे ओपन कर लेंगे तो इसका जो कलर है वो यलो कलर है बहुत ही सॉफ्ट मतलब बहुत जादा वाइब ब्रेंट वाला यलो नहीं है जो और आप देख सकते हैं इसका जो नेक है वो राउन नेक है और इसकी अगर मतेरियल की बात करें तो यह रियॉन मतेरियल है मतेरियल बहुत जादा अच्छा नहीं है बहुत जादा खराब नहीं है क्योंकि रियॉन में एक होता है बहुत जादा सॉफ्ट बाला वो वाला नह इंब्राइडरी है और यहां पर इंबैलिश्मेंट की वर्क है मतलब मोथी ओ काम के गया है पूरे में मोथीयों का काम है यहां पर शुच्का गार आपको इंबेदितिए है一樣 अपर के आ फेरे पत्ती वाला जो detailing है वो मिल जाता है बात करें इसकी sleeve की तो हमें 3 4th sleeve हमको receive होता है तो इसमें भी आपको bell sleeve receive होगा कुछ इस तरीके का और यहां पे भी आपको गोटा पत्ती वाला work मिलता है तो back के अगर बात करें तो back बिलकुल plain है यहां पे किसी भी तरीके का यहां पे पैंट है उसकी तो पैंट का material थोड़ा सा जाधा अच्छा है कुर्ते से कुर्ते का material मुझे बहुत जाधा अच्छा नहीं लिए अगा बहुत जाधा बुरा भी नहीं है पर पैंट का अगर बात करें तो पैंट मुझे बहुत ही जाधा अच्छा लगा आप देख सकते हो क बहुत ज़ाधा खुब सूर्थ कलर है इसका डॉल एपको daran है खुए और यहां पर आपको एलास्टिक मिल जाता है और इसमें इस फ्लैर वह भी बहुत फ्लैर तुप एक प्लैर का अब को था हुए इतना आपको फ्लैर मिल जाता है तो प्राईस की अकॉर्डिंग ली अगर कहें तो उतना ज़्यादा वर्थ मुझे नहीं लगा क्योंकि कूर्टे का जो material है वो बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा नहीं लगा 795 रुपीज मतलब 800 रुपीया का मैंने इसे पर्चेस किया है पर अगर आपको 700 रुपीया का मिल जाए तो आप इसे जरूर खरी दे और अगर आपको अच्छा लगे है तो आप 800 रुपीज में भी खरी सकते हैं पर मुझे लगता है अगर इसका प्राइस 700 रुपीज तक हो तो जादा बेटर रहेगा अदरवाइस इसका जो लुक है बहुत ही जादा अच्छा है और आप इसे गर्मी में भी कैरी कर सकते हैं आपको बहुत जादा गर्मी नहीं लगेगी और आप देख सकते हैं इसका जो कुर्ते का माटेरियल कुछ इस तरीके का है तो ये थोड़ सा सी थ्रू हो सकता है ये पहनने के बाद पता चलेगा तो मैं इसका जो ट्राइओन है वो आपको दिखा दूंगी तो चलिए ट्राइओन में चलते हैं तो ये था हमारा पहला कुर्टा तो आप देख सकतो इसकी जो नेक है बहुत ही ज़दा डिप है जिसके वज़े से मैंने अंदर एक स्पगेटी पैना हुआ है और इसकी जो फिटिंग है वो भी बहुत ज़दा अच्छी नहीं आ रही थी ये लूज आ रहा था साथी साथ इस इसकी जो फिटिंग है वो अच्छी नहीं आ रही आप देख सकते हो इसकी कटिंग मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी पर ये लुक में अच्छा लग रहा था पर ये पहनने के बाद उतना ज्यादा लुक वाइस अच्छा नहीं लग रहा क्योंकि इसकी कटिंग के व मुझे उतना दोदा अब वर्थ नहीं लग रहा है तो जी हाँ अगर आपको 700 में मिल जाए तो आप खरीश सकते हैं तो ये हैं हमारा दूसरा कुर्ता जो की आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर है इसका और इसमें जो वर्क किया गया है वो भी बहुत ही जादा अच्छ के दिख रहा है अच्छा लग रहा है तो आप देख सकते हो ये कुर्ता थोड़ा सा लॉंग आ रहा है अगर आप लोग चाहो तो इसे नीचे से थोड़ा सा कट करके ऑल्टर करके भी आप लोग मतलब नीचे थोड़ा कट करके शौट करके कुर्ता को आप लोग इसे पहन स तो यह थोड़ी सी लॉंग आ रही है अगर आप लोगों को थोड़ा सा और शौट आएगा तो आप देख सकते हो यह कूरता भी मुझे थोड़ा सा लूज है पर इसकी जो कटिंग है ना जो एक कूरते की कटिंग होती है वो इसमें अच्छी है जिसके वज़े से यह उतना ब स्पगेटी मैंने पहन रखी वो पीछे में थोड़ी सी दीख रही थी और इसकी जो स्लीव है वो बहुत जादा प्यारी है और यह कूरता मुझे बहुत जादा अच्छा लगा और इसकी जो माटेरियल मैंने कही थी कि उतनी जादा अच्छी नहीं है पर फिर भी इसका दूख बहुत ही जादा अच्छा लगा और यह था आज का मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाई बाई इस्टेटियून अब भालब